है, एक एक करके उन पर भी बात करते हैं। और आज Craftsman Automation, यहाँ हम देख रहे हैं कि जोरदार तेजी है। स्टॉक देखिए अब दस परसेंट तक भागा था, अभी भी आठ परसेंट की मजबूती के साथ कारोबार कर रहा है। खबर आ रही थी कि कंपनी डीआर एक्शन में तीन सौ पचहत्तर करोड़ में करीब सत्तर परसेंट छिहत्तर परसेंट हिस्सेदारी खरीदेगी। और ऑटो कंपनियों में अगर कुछ बड़े क्लाइंट्स की बात करें वो भी इनके पोर्टफोलियो में है और अपने स्पेस की एक आ, कह सकते हैं कि लीडरशिप जैसा सिचुएशन ये कंपनी इंजॉय करती है। खबर आई उसके बाद हमने देखा कि देखिए दो सौ अस्सी अंक ऊपर इस वक्त ये स्टॉक कारोबार कर रहा है। गौरव, आपसे समझना चाहेंगे, अगर किसी ने तेजी के लिए स्टॉक में एंट्री ले ली होगी ट्रेडिंग करने के लिहाज से और मुनाफा भी अब अच्छा हो रहा है, निकल जाने का समय है या अभी चार्ट्स पे आपको और तेजी नजर आ रही है?
एक किसी ने अगर निचले स्तरों से बाय किया है तो मेरे हिसाब से प्रॉफिट बुक पार्शियल करना चाहिए, पूरी तरह से नहीं करना चाहिए, लेकिन पार्शियल बुक जरूर करना चाहिए। आप अगर आज का कैंडल देखेंगे तो ऊपरी लेवल्स पे 3700 के पार गया था और अभी ये 3550 से करीब ट्रेड कर रहा था। ऊपर में थोड़ी Profit Booking हमको नजर आ रही है और हमको स्टक नहीं होना है कोई पर्टिकुलर स्टॉक में, तो वो लिहाज से मैं कहूँगा एक बार Profit Booking कर लीजिए। पूरा एग्जिट इसके लिए नहीं करना है क्योंकि एक दायरे में था ये। अगर आप नवंबर के महीने से देखेंगे तो एक डेढ़ दो महीने का इसमें कंसोलिडेशन था, उसका ब्रेकआउट हमको देखने मिला है। तो अगर जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है आपका वो आपका होगा चौंतीस सौ चालीस का और आप इसको होल्ड कर सकते हैं, लेकिन पार्शियल क्वांटिटी यहाँ पे बुक करनी चाहिए।
सर ने तो ये रणनीति आपको Craftsman Automation में सुझा दी गई है। निचले स्तरों से जिसने खरीदारी की है वो प्रॉफिट बुक करके भी जा सकते हैं या फिर और तेजी के लिए अगर आप चाहें तो बने रह सकते हैं। नौ परसेंट ऊपर ये स्टॉक इस वक्त कारोबार कर रहा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और
नीला फोम से शुरुआत करेंगे गौरव, और हमने खबर दी थी 28 जन दिसंबर को कि इसमें कंपनी करलॉन को खरीदने वाली है और आज ये खबर थोड़ी सी पुख्ता होती दिख रही है क्योंकि कंपनी ने कहा है कि वो स्ट्रेटेजिक अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश कर रही हैं। करलॉन के अलावा और भी कई सारी कंपनियों से बातचीत चल रही है, तो ये डेवलपमेंट आया है। आप ये बताइए कि ऊपरी स्तरों से तो काफ़ी ज़्यादा ये नीचे आया शेयर, ये दो हज़ार रुपये से ऊपर का शेयर हुआ करता था। यहां से कुछ आपको मौके इसमें दिख रहे हैं क्या, या फिर अभी लगता है कि साइडवेज ही रहेगा ये?
देखिए, वीकली चार्ट्स इसके वीक ही है और मैं इसमें कंफर्मेशन के पहले एंट्री लेने की सलाह नहीं दूंगा। यहाँ पे एक बार 1325 तक की क्लोजिंग अगर आ जाती है उसके बाद में एक बार इसको बाय के लिए नजर आ सकता है। तेरह सौ का रेट अभी चल रहा है, यहाँ पे मैं इसको फिलहाल अवॉइड करूंगा क्योंकि फिलहाल इसका स्ट्रक्चर वीक है।
ठीक है, इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा वीक लग रहा है, लेकिन हम देख रहे हैं कि पूनावाला फिनकॉर्प लगातार इस शेयर में तेजी है और अगर हम चार पांच सत्र की बात करें तो स्टॉक में मुझे लगता है कि 25-30 परसेंट के आसपास की तेजी ऑलरेडी हो चुकी है। आ, इस स्टॉक को मोतीलाल ओसवाल के भी फोकस लिस्ट में है, वहां पर साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास के टारगेट दिए हैं पूनावाला फिनकॉर्प में। और ये खबर निकल के आई है कि प्रमोटर्स ने भी थोड़ी सी बाइंग की है, अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है और हिस्सेदारी 60 परसेंट से बढ़ाकर बासठ परसेंट के आसपास की है।